आप देख रहे हैं राश्ट्रिय हिंदी न्यूज नमस्कार आप देख रहे हैं राश्ट्रिय हिंदी न्यूज और आपके साथ हूं मैं अन्जनराठ हो खबर लगातार में आपका स्वागत है G7 समिट के लिए जर्मनी पहुंचे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने सुमबार को कनाड़ा के प्रधान मंत्री जस्ट जूडो से मुलाका थी G7 समिट में ग्रूफ फोटो सेशन के दौरान एक खास पल को कैद किया गया जब अमेरिकी राश्टोपती जो बाइडन को भारतिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से खास अंदाज में मिलते ही देखा गया सामने आए वीडियो में अमेरिकी राष्ट्रोपती जो बाइडन को पियां मेरिंद मोधी के पास आते और फिर उनके कंदे पर ठक्तपाते देखा गया जिसके बाद दोनों नेता एक दूसरे को बढ़ाई देते और बड़ी ही गर्म जोर्षी से एक दूसरे से मिलते नजर आए प्रधान मंत्री रेंद मोधी ने कार्याले की ओर से जानकरी दी गई है कि पियेंद मोधी और कनाड़ा के प्रधान मंत्री जस्तित दूरो ने G7 श्रिकर सम्मिलन में इतर एक मुलाकास की है जिसमें दोनों देशों की बीच दोस्ती भरे सम्मंदों की समिक्षा के साथ दूसरे शेत्र में इसे मजबूत करमे परविचार किया गया पिलहार विदेश मंत्राले के प्रवक्ता अरिंदम बगाची ने बताया है कि दोनों देशों के नेताओं ने दुईपक्षी संबंदों पर चर्चा के साथ ही दोनों देशों ने सुरक्षा और आतंगवास निपटने में संबंद में बढ़ाने पर आपसी सहमती भी व्यक्त की है इसके अलावा दोनों देशों के बीच व्यापार और आर्थिक संबंदों को बढ़ाने के लिए भी चर्चा हुई वहीं जी सावन शुकर सम्मेलन के दोरान और उसके दूसरे दिन सभी नेताओं ने यूक्रेन रूस युद्ध पर बाचीत की इसके साथ ही सम्मेलन मे ब्लॉडमेर जलसकी के साथ एक सत्र के दोरान नेताओं से कहा हम यूक्रेन के साथ एक जुट है क्योंकि अगर यूक्रेन हारता है तो सभी लोगतंत्र हार जाते हैं इस धन्राशी से यूक्रेन को 2022 में सरकारी मश्रुनिरी चलाने और रूसी हमले से तवा हुई आवश्ट्यक जन्सोविधाओं को बहाल करने में मदद मिलेगी महाराश्ट में शिपसेना नीता एक नाश्षृंदे की बगावत के बास से ही राजनितिक सरगरुमी थमने का नाम नहीं ले रही है जातर शांत रहने वाले महाराश्ट सरकार में मंतरी और मुख्यमंतरी उद्र ठाकरे के बेटे अधित्य ठाकरे के तेवर भी इन दिनों काफी तल्ख नजर आ रही है इन दुनों बागी नेताओं पर लगातार पलटवार करने की साथ ही अधित्य ठाकरे अब श्रिप्षेना नेताओं को एक जुट करने में लग गए हैं हाल ही में अदित्य ठाकरे ने एक बयान में कहा जब महराज्च के मुख्यमंत्री अस्पताल में भरती थे उस वक्त बागी विधायक खुद को बेच रहे थे मैं उसे पूछना चाहता हूँ क्या कोई मानवता नहीं बची है हमने उन पर भरोसा किया अदित्य ठाकरे ने हाल ही में कई जगहों पर रहलिया की थी इस दोरान उन्होंने शुपसेना के कारकरताओं को ताजा राजनितिक हालात की जानकारी देने के साथ ही बाग्यों के बिरोध में एक जुट होने की अपिल की है फिलाल इस दोरान उन्होंने बागे के साथ मिलकर काम करने की भी संकेत दिये हैं आज़िते ठाकरे का कहना है कि अगर आपको शुपसेना में वापस आना है तो आपका स्वागत है आप आ सकते हैं माफी मांगे और मिलकर काम करें फिलाल एकनाज शुंदे के सांसर बेटे ने भी अधित्य ठाकरे के खिलाफ मोचा खोल दिया है और उनके बयान पर पलेटवार किया है एकनाज शुंदे के बेटे सांसर शुंदे ने कहा उद्फ सरकार अल्पमत में है हम जो कर रही है वो बगावत नहीं जनता की मांग है शुरिकान के इस बयान पर अधित्य ठाकरे ने उनहें इस मुद्धे पर ना भूलनले की सलह दी है बीते दिनों अधित्य ठाकरी ने नाराजगी जाहिर करते हुए कहा था कि जो लोग दगावाजी करते हैं वो जीतते नहीं है बागियों के खिलाफ अधित्य ठाकरी की नाराजगी यहीं नहीं रुकी उन्होंने एक गोहाटी पहुचे विधायकों को देरपोक तक कह दिया अधित्य ठाकरी ने एक नार्शुन्दे और उनकी गोट के विधायकों पर निशाना साथ ते वोए कहा कि जैसे IPL दखेलाणियों की बोली लगती है वैसे ही इन बेश्चर में विधायकों ने अपनी बोली लगाई है भारत पाकिस्तान में चार दूतावासों के ट्विटर अकाउंट को ब्लॉग कर दिया है जानकारे के मुताबक इन दूतावासों पर आरोप है कि ये अपने ट्विटर अकाउंट से जूटी खबरें और दुस्परचार किया करते थे माना जा रहा है कि भारत की ओर से अभी और कुछ अने दूतावासों पर इस तरह की करवाई हो सकती है वहीं पाकिस्तान के विदेश मंत्राले ने टूइट कर कहा है कि भारत में टूइटर दोआरा इरान, टर्की, मिस्द और संयोक्त राश्ट्र में पाकिस्तानी दूतावासों के अकाउंट पर कारवाई करते हुए बंद कर दिया गया है उन्होंने आगरे किया है कि इनके अकाउंन को तदकाल बहाल किया जाए। बता दे ये पहली बार नहीं है जब पकिस्तान के किसी टुटर अकाउंन पर एक्शन लिया गया हो। इससे पहले भी टुटर दुआरा पाकिस्तान में राज्ट्रिय सारुफजिनिक प्रसार रेडियो पाकिस्तान के अकाउंट को बंद कर दिया गया था असम में बार की सितीमल अविवार से सुधा देखने को मिल रहा है हालनकि अब तक असम से 22 जिलों के 21 लाख से दगा लोग प्रफावित हुए है अधिकारियों के मताबिक कचधार जिले के मुख्याले शहरत सिल्चर में हालात अब भी गंभीर बने हुए है क्योंकि सिल्चर में अब भी कई इलाकों में जल भराव है अधिकारियों से मिली जानकारी के अनुसार असंब्र बार से अब तक करीब 126 लोगों की मौत हो चुकी है वहीं सेकड़ लोग लापता बताए जा रही है असंब्राजय आपता प्रवंदन प्रादिकरन की माने तो रविवार को बारपेटा, कचार, दरंगा, कारिमगंज, समेत मीरा गंगा के विभिन स्थानों से पांच लोगों के डूबने की मौत हो गई वहीं दो जिलों से दो लोग लापता है जानकारी के मुताबिक बाला जी, बखसा, सोनितपुर, तमुलपुर समेत अन्य कुछ जिलों में 22,21,500 से अधिक लोग प्रभावित होए है वहीं नागाओं उपायों ने जानकारी देते हुए बताया कि असम में नगाओं जिले में बार की इस्ति गंबीर है, रहत सामागरी कराई जा रही है लोगों तक उपलब्द कराई जा रही रहात सामागरी और उन्हें आगे के लिए तीन दिन की रहात सामागरी बेजी जा रही है और अभी फिलाल पांच दिनों के लिए रहाय सामागरी आगे पहुंचाई जाएगी जिसकी तयारी की जा रखी है और ये पूरी तरह मुफ्थ होगा और न्यूज के सहसर्थापक मुफ्थ जुवेर को धार्मिक भावना को आहत करने के एक मामले में एक दिन की पुलिस दिमान पर भी जा गया है मुहम्मद जुवेर को दिल्ली पोलिस की स्पेशल सेल ने गिरफस्तार किया है दिल्ली पोलिस का कहना है कि जुवेर को कानूरी सहायता देने के लिए थोड़ी राहत भी मिली है कोट ने कानूल सहायता प्रदान करने के लिए आरोपी मुहम्मद जुवेर के वखील को दिन में एक बार आदे घंटे के लिए पोलस हेरासत में मिलने की अनुमदी दी है दिली पोलस के अधिकारियों से मिली जानकारी के अनुसार औल्ट न्यूट के सरसंस्थावक मुहम्मद जुवेर ने अपनी जमाना दियाच्च का दायर की थी जिसे कोट में खारिच कर दिया गया है जुवेर पर धारा 153A यानी धर्म जाती जर्मस्थान निवास भाषा के आधार पर विविन संभू के बीच सतुमता को बढ़ावा देना और 295A यानी जानबूचकर और धप दुर्भाग्य पूल कारे किसी वी वर्ग के धर्मिया धार्मे की आकोमान करके उसकी धार्मित योजना के विरोध में कॉंघर निए सोमवार को पटना सिटी में सत्या ग्रह कारे करम का आयोजन किया था इस कारे करम की दौरान कनहिया कुमार समीद बिहार कॉंघर की प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहपन जा समीद काई नीता और कारकरता मौजूत रहे थी इस बीच कॉंगरेस में ता कनिया कुमार मंच से भाषन दे रहे थे इसी दोरान एक युवक विरोध करने लगा नारवाजी होने लगी जिसके बाद कई और युवक भी उग्र हो गए युवाओं ने देश दुरोवी बता कर हंगामा किया उनका कहना है कि कनिया कुमार देश के में मंच से भाषन के दुरान कहा कि हम अपना आक्रोश व्यक्त करेंगे लेकिन शांती पून तरीके से सत्य ग्रह के माध्यम से करेंगे आगे कहा था कि कहते हैं जूट चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना हो सच से जीत नहीं पाता है ये लड़ाई हम जरूर जीतेंगे कनिय कुमार ने आगे कहा कि हम राहुल गांधी की तरफ से कहना चाहेंगे कि हम अग्निपत के विरोग में हैं और सरकार इसे वापस ले नहीं तो जनता सरकार को वापस भेज़ देगी और हम अग्निपत को योजना को वापस करेंगे देश की रागधानी दिल्ली में कोविड-19 ने एक बार फिर से अपना सितम धाना शुरू कर दिया है कोविड के उमिक्रोन वेरियंट का एक नया सब वेरियंट बी ए दश्मलब 5 मिला है देख्रिन दिल्ली, देख्रिन पूर्वी और मध्य दिल्ली में इस नये वेरियंट के कुछ मामले पाए गए हैं अगर हम बात राजदानी दिल्ली की करें तो यहाँ पर भी कोरोना के मामलों में तेजी से बड़ोतरी देखी गई है बीते 24 घंटे में दिल्ली में कोरोना के 628 मामले सामने आये हैं 23 और 3 लोगों की मौत हो चुकी है वहिन संक्रमर दर 7.8 पीस दर्ज की गई है कुल सक्रिय मामलों की संक्या 4,717 है जबकि 1,011 लोग ठीक होकर अपने घरों को पहुँचे हैं राजदामी दिल्ली में अगर हम पिछले 10 दिनों की बात करें तो 17 जून को जहां दिल्ली में 190 कंटीनमेंट जोन थे जो 24 जून तक बढ़कर 322 हो गए और मध्य दक्षुर पूर्वी दिल्ली से लिए गए जिन नमूनों की जिनोम अनुकरमन किया गया उनमें से करीब 5 प्रतिशत में B.A. 5 सब फार्म होने की पूस्टी हुई है वहीं दक्षुर दिल्ली से लिए गए करीब 2 प्रतिशत नमूनों में इसकी मौजुगी मिली है अधिकतर नमूनों में ओमिक्रोन की B.A. 5 सब फार्म के होने का पता चला है विश्योशद्यों के अनुसार बिये दिश्मलव 5 तेजी से फैलता है लेकिन इससे गंभी सिंक्रमट नहीं होता है कॉंग्रेस अध्यल सोनिया गांदी के निजी सच्चिप पर रेप का आरोप लगा है दिल्ली के उत्तम नगर ठाने में एक दलित महिला ने सोनिया के निजी सच्चिप पीपी माधवन के खिलाप नौकरी और शादी का छांसा देगा दुशकर्म के आरोप में केस तरश कराया है 26 जून को दिल्ली के उत्तम नगर ठाने में FIR दर्श की गई है महिला ने FIR में बताया कि उसका पती कॉंग्रेस का रेलाय में होडिंग लगाने का काम करता था लेकिन दो साल पहले उसकी मौत हो गई थी इसके बाद उसने नौकरी के लिए पीपी माधवन से संपक्ख किया माधवन ने उससे बादचीत की और बादचीत की तोरान कई वारों की मुलाकात भी हुई महिला का आरोप है कि माधवन ने नौकरी और शादी के जहांसा देकर उसके साथ कई बार वेख किया वहीं आरोप पोपर माधवन ने कहा है कि वो महिला को जानते हैं लेकिन आरोप गलत है FIR के मताविक 21 जनवरी 2022 को माधवन ने पहली बार महिला को अपने घर पर बुलाया था इसके बाद माधवन ने उसे बताया कि उनका अपनी पत्नी से तराक हो चुका है महिला की कई बार माधवन से मुलाकात हुई इस दोरान कई बार महिला ने अपने सास्क जबरदस्ती की बात FIR में कही है उत्तम नगर थाने में महिला की श्रकायत पर माधवन के खिलाफ धारा 376-506 के तहट केस दर्ज किया गया है और आगे की चांच थी जा रही है फिलाल के लिए खबरों में इतना ही देखते रहे है रास्ट्रिय हंदी न्यूज जए है आप देख रहे हैं रास्ट्रिय हंदी न्यूज